हेलो और नमस्का दोस्तों आज की मेरी वोडियो है अबाउट डिवॉर्मिंग जो आप अगर डॉक की डिवॉर्मिंग नहीं कर रहे हैं उसका कारण क्या है डॉक को खाया पिया कुछ नहीं लगेगा डॉक अगर घासपूस खा रहा है यहां फिर आपकी घर में जूते चपा अग्रों को खा रहा है तो डॉटी डिवॉर्मिंग नहीं करन है वो उसी वजय से उसी कारण से है अगर हमने डॉक को 33,000 में-44,000 पर इल्альная क्रीम घरे house पर नहीं काम कर रहा है तो डॉक्त डिवर्मिंग सप्सेस्पूल नहीं हुई है डाइस डॉक डिवॉर्मिंग अराउंट बॉड़ी वेट के हिस हिसाब से करें 19-20 का फरक कभी मत करें डॉग को अगर डॉग का 15 पिलो बॉड़ी वेट है तो एक एंड हाफ गुली देंगे हम अगर वो 20 के लिए है तो टूट अब देंगे अगर वो 5 केजी का है तो फाइव एमल देंगे हम उसको लेकोड फॉर्म में देंगे है सो प्लीज गाइस हमेशा डॉग को डॉड़ी वेट के हिसाब से ही करें डॉग को अगर खाया पिया कुछ में यह लग रहा है तो आपने डॉग के डॉड़ी नहीं करी है उस वजह से ही है डॉग के अंदर बॉंब्स पैदा होते हैं अगर हम डॉग को दूड दे रहे हैं तक भी वो डिवार्मिंग करें का कोई भी फाइदा नहीं यह उसको एक परसंट फाइदा नहीं है तो प्लीज काईज डॉप के डॉड़ी डिवार्मिंग अरांट बॉडी वेट के ही हिसाब से करें 19-21 का फरक कभी मत करें डॉग को अगर हम कोई खाना पीना घर का दे रह अगर वह काम नहीं कर रहे हैं तो डॉट का रॉप टॉडागiken सुक्सेश्फुल नहीं है अगर कुछ भी हम दे रहे हैं तो डॉप की डिवार्मिंग सुक्तस दॉडिव नहीं है उसाज़ा से ही हिए डॉप को तकता है ठाना पीना उसको कम जा रहा है या ज्यादा जा रह तो आप उने नीचे देए कि नमबरों पर कंटक्ट कर सकते हैं थैंक्टू गाइस इतने स्पूर्ट करने के लिए मुझे और गबर कैनल को थैंक्टू अबुबान